सो गाइस आइडिया vodafone ने वापस फिर से काफ़ी दिनों के बाद ग्रोथ कर ली है। इसके stock के प्राइस में आप देख सकते हो काफ़ी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। एक ही दिन में इसमें शो कर रहा है nine percent, nine point ninety five percent, यानी कि ऑलमोस्ट टेन परसेंट इसने ग्रोथ कर ली है, वो भी सिर्फ एक दिन में आप देख सकते हो आपके सामने। और पहले जो इसका रेट है वो काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएट होता था, एक ही दिन में ऊपर नीचे ऊपर नीचे, लेकिन बढ़ता नहीं था। लेकिन आज इसने पहली बार रेट काफ़ी गेन कर लिया, वो भी इस वजह से क्योंकि आपने देखा होगा आजकल ऐड वगैरह काफ़ी आ रहे हैं vodafone idea के रिचार्ज के। और दूसरी बात ये है कि एयरटेल ने अपने रिचार्ज महंगे करने की घोषणा कर दी है, जिससे कि काफ़ी सारे जो ग्राहक है वो हो सकता है कि एयरटेल से आइडिया vodafone पे स्विच कर लें। लेकिन दोस्तों सबसे मज़े की बात ये है कि एयरटेल पहले भी फास्ट था और मुझे नहीं लगता कि आइडिया vodafone जैसी कंपनी एयरटेल को टक्कर दे पाएगी, क्योंकि अभी एयरटेल का फाइव जी लॉन्च होने वाला है। और रही बात stock को परचेस करने की, तो यार इसका ये चीज़ आप देख लो कि अभी भी आप यहाँ पे देखोगे तो 68% लोग इसको सेल कर रहे हैं, 32% लोगों ने होल्ड कर रखा है, ठीक है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है दोस्तों। तो आप मुझे किसी भी चीज़ के लिए ये मत कहना कि ऐसा मैं कह रहा हूँ, ये यहाँ पे लिखा हुआ रहा है आपके सामने, जबकि यहाँ पे लिखा हुआ रहा है कि 100% लोग बाय कर रहे हैं, ठीक है। अगर इन चीज़ों को भी हम दोनों को इग्नोर कर दें तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ देखो आप, ये इसकी बुक वैल्यू माइनस में चल रही है। तो दोस्तों अगर कंपनी को कभी भी घाटा होता है तो आपका पैसा पूरा का पूरा डूब सकता है। और दूसरी बात यह है कि इसका रिटर्न ऑन इक्विटी माइनस दो सौ पच्चीस परसेंट है। तो गाइज़ अपने रिस्क पर ही करें जो भी करें, ठीक है। और इसका लास्ट प्रॉफिट देख लेते हैं, देखो सब कुछ माइनस में जा रहा है। इसका प्रॉफिट सितंबर 2020 पूरे क्वार्टरली भी आप चेक करो तो माइनस में जा रही है कंपनी कितने टाइम से। तो दोस्तों कभी भी कुछ भी हो सकता है, क्योंकि एयरटेल का फाइव जी जल्द से जल्द लॉन्च होने वाला है। तो आप अगर इस stock में निवेश करना चाहते हैं तो थोड़ा सोच समझ के ही और रिसर्च करने के बाद ही करें। बाकी इसकी प्रोमोटर की होल्डिंग काफ़ी अच्छी है, 72%, जो कि इंक्रीज़ नहीं हुई है काफ़ी टाइम से।